हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Saurav Classes. आज मैं B.A Sem-1 जो NEP के लिए एक नया सिलेबस आया है उसके पेपर Mj_1 से एक काफ़ी महत्वपूर्ण विषय दर्शन या दर्शन शास्त्र लेकर उपस्थित हुआ हूँ। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। हमारा प्रश्न है, दर्शन या दर्शन शास्त्र से आप क्या समझते हैं? इसके स्वरूप एवं प्रकृति का वर्णन करें। दर्शन या दर्शन शास्त्र का तात्पर्य एक ऐसा चिंतनशील ज्ञान जिससे मनुष्य अपनी जिज्ञासा को शांत करता है। यह मुख्यतः दो शब्दों के योग से बना है। ये शब्द हैं फिलोस तथा सोफिया। इन शब्दों का अर्थ होता है प्रेम तथा ज्ञान। अतः शाब्दिक व्युत्पत्ति के आधार पर कहा जाता है, जा सकता है कि ज्ञान के प्रति प्रेम ही दर्शन या Philosophy है। इस स्थिति में ज्ञान के प्रति प्रेम या अनुराग रखने वाला दार्शनिक या फिलोसफर कहलाता है। दरअसल चिंतनशीलता मनुष्य की मौलिक विशेषता है जो सामान्यतः अन्य प्राणियों में नहीं पाई जाती है। चिंतनशीलता के कारण ही, चिंतनशीलता के ही कारण मनुष्य अपने तथा विश्व के विषय में यथार्थ ज्ञान प्राप्त करने के लिए उत्सुक रहता है। वह अपने वर्तमान के अतिरिक्त भूत तथा भविष्य के प्रति भी सचेत रहता है। मनुष्य में अन्य प्राणियों की तुलना में बुद्धि अधिक होती है। इसी बुद्धि द्वारा मनुष्य अपने प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करने के लिए युक्तियुक्त प्रयास को ही दर्शन कहते हैं। अब इसकी परिभाषा को समझने का प्रयास करेंगे। दर्शन शास्त्र की विशिष्ट एवं जटिल प्रकृति होने के कारण कोई एक परिभाषा प्रस्तुत करना प्राय असंभव है। विभिन्न विद्वानों ने भिन्न-भिन्न दृष्टिकोण से दर्शन शास्त्र की अनेक परिभाषाएं प्रतिपादित की हैं। कुछ दार्शनिकों ने इसकी परिभाषा निर्धारित करते समय मूल्यों को अधिक महत्व दिया है, जबकि कुछ अन्य दार्शनिक मनोवैज्ञानिक तथ्यों को आधार मानते हैं। दर्शन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं निम्नलिखित हैं। पहला, बैरेट के अनुसार निष्कर्षों के विशिष्ट अंतर्वस्तु नहीं बल्कि उन पर पहुंचने की प्रेरणा तथा विधि ही उन्हें दार्शनिक कहलाने योग्य बनाती है। दूसरे हैं विंडल बैंड के अनुसार दर्शन सार्वभौम मूल्यों का आलोचनात्मक विज्ञान है। तीसरे हैं जॉन डीवी, इनके अनुसार दर्शन ऐसे ज्ञान की प्राप्ति का द्योतक है जो जीवन के व्यवहार को प्रभावित करता है।
चौथे हैं ब्राइटमैन के अनुसार, दर्शन अनुभव के विषय में निष्कर्षों का समूह न होकर मूल रूप से अनुभव के प्रति एक दृष्टिकोण या पद्धति है। पांचवा है डुकासे के अनुसार, दर्शन समीक्षा का एक सामान्य सिद्धांत है। छठा, हर्बर्ट स्पेंसर के अनुसार, दर्शन प्रत्येक वस्तु से संबंधित है, वह एक सार्वभौम विज्ञान है। उपयुक्त वर्णित परिभाषाओं का विश्लेषण करने से ज्ञात होता है कि दर्शन शास्त्र के अर्थ एवं स्वरूप के विषय में दार्शनिकों में पर्याप्त मतभेद है, जहाँ एक और कुछ दार्शनिक दर्शन शास्त्र के समीक्षात्मक स्वरूप को प्रतिपादित करते हैं, वही दूसरी ओर अन्य दार्शनिक दर्शन शास्त्र के समन्वयात्मक स्वरूप का प्रतिपादन करते हैं। परंतु इन दोनों में से किसी भी दृष्टिकोण को पूर्ण रूप से सही नहीं माना जा सकता है, क्योंकि ये दोनों ही दृष्टिकोण एकांगी हैं। दर्शन शास्त्र समीक्षात्मक होने के साथ ही साथ समन्वयात्मक है। दर्शन शास्त्र का उद्देश्य सत्य की खोज है। यहाँ यह स्पष्ट कर देना आवश्यक है कि भले ही सत्य या ज्ञान को प्राप्त हो या ना हो, परंतु दार्शनिक निरंतर सत्य, ज्ञान एवं सत्य की खोज में संलग्न रहते हैं। दार्शनिक ज्ञान के स्वामित्व का दावा नहीं करते, परंतु ज्ञान प्राप्ति के प्रति प्रेम एवं लगन तथा प्रयास का दावा अवश्य करते हैं। हम कह सकते हैं कि दर्शन शास्त्र एक दार्शनिक प्रक्रिया है, जिसके अंतर्गत कुछ विशिष्ट समस्याओं को विशिष्ट दृष्टिकोण तथा विशिष्ट विधियों द्वारा हल किया जाता है तथा विशिष्ट निष्कर्ष एवं परिणाम प्राप्त किए जाते हैं। अब हम इसके विषय वस्तु को देखें तो दर्शन शास्त्र का अर्थ एवं परिभाषाओं के विवेचन के आधार पर कहा जा सकता है कि दर्शन शास्त्र का विषय वस्तु पर्याप्त व्यापक है। ज्ञान के इस क्षेत्र में दार्शनिक समस्याओं के साथ ही साथ भौतिक तथा सामाजिक विज्ञानों की मूल्य मान्यताओं तथा अब तक प्राप्त निष्कर्षों का भी अध्ययन किया जाता है। इसी तथ्य को विशिष्ट ढंग से सी डी ब्रॉड ने इन शब्दों में प्रस्तुत किया है। दर्शन का लक्ष्य विभिन्न विद्वानों के निष्कर्षों को लेकर उनमें मानव जाति के धार्मिक तथा नैतिक अनुभवों को जोड़कर और विश्व की प्रकृति तथा उसमें हमारी स्थिति और भविष्य के विषय में सामान्य निष्कर्षों पर पहुँचने की आशा रखते हुए संपूर्ण का चिंतन करना है।
अब हम इसकी प्रकृति को देखेंगे। किसी भी विषय का व्यवस्थित अध्ययन करने के लिए उसकी प्रकृति को जानना परम आवश्यक होता है। उदाहरण के लिए जब हम समाजशास्त्र या राजनीति शास्त्र के विषय में विचार करते हैं तो स्पष्ट रूप से कहा जाता है कि इनकी प्रकृति का प्रश्न उठता है। दर्शन शास्त्र ना विज्ञान है, ना ही कला है। दर्शन शास्त्र की प्रकृति अपने आप में दार्शनिक है। दार्शनिक प्रकृति का आशय यह है कि दर्शन शास्त्र का अध्ययन दार्शनिक समस्याओं का दार्शनिक दृष्टिकोण के दार्शनिक विधियों को अपनाकर किया जाता है। पुनः अधिक स्पष्ट करने के लिए क्रमशः दार्शनिक समस्या, दार्शनिक दृष्टिकोण तथा दार्शनिक विधियों का अर्थ स्पष्ट करना होगा। यह स्पष्टीकरण निम्नलिखित है। पहला, दार्शनिक समस्या क्या होती है? दर्शन शास्त्र की समस्याएँ सामान्य होती हैं। इन समस्याओं को दो वर्गों में रखा जा सकता है। प्रथम वर्ग में उन समस्याओं को रखा जाता है जो दार्शनिक विज्ञानों से संबंधित हैं। मुख्य दार्शनिक विज्ञान है प्रमाण शास्त्र, तर्कशास्त्र, अध्यात्म शास्त्र, मूल्य शास्त्र, सौंदर्य शास्त्र, नीति शास्त्र तथा धर्म दर्शन आदि। इन दार्शनिक विज्ञानों की समस्त समस्याएँ दार्शनिक समस्याएँ हैं। दार्शनिक समस्याओं के दूसरे वर्ग में विभिन्न विज्ञानों की सामान्य समस्याओं को भी दार्शनिक समस्या के रूप में स्वीकार किया जाता है। इस रूप में दर्शन शास्त्र विभिन्न विज्ञानों की मूल्य मान्यताओं एवं उनके द्वारा प्राप्त निर्णयों की समीक्षा करता है। दर्शन इन मान्यताओं तथा निष्कर्षों में समन्वय का कार्य भी करता है। दूसरा है दार्शनिक दृष्टिकोण। दर्शन शास्त्र की प्रकृति को स्पष्ट करने के लिए दार्शनिक दृष्टिकोण का उल्लेख करना भी अनिवार्य है। दार्शनिक दृष्टिकोण वैज्ञानिक दृष्टिकोण से पर्याप्त भिन्न है। इनकी मुख्य विशेषताएँ हैं आश्चर्यबोध, संदेह, समीक्षा, चिंतनात्मकता, निष्कर्ष प्राप्ति में पर्याप्त धैर्य, तटस्थता तथा निरंतरता। तीसरा है दार्शनिक विधियाँ। यह विधियाँ दर्शन शास्त्र के अध्ययन के लिए आवश्यक है, जिसमें से मुख्य है आगमन विधि, निगमन विधि, विश्लेषण विधि, संश्लेषण विधि तथा द्वंद्वात्मक विधि। इन विधियों को अपनाकर ही दार्शनिक अध्ययन होते हैं। चौथा है दार्शनिक प्रक्रियाएँ। दर्शन शास्त्र की प्रकृति को समझने के लिए दार्शनिक प्रक्रियाओं को जानना अनिवार्य है। सामान्य रूप से आश्चर्य, जिज्ञासा, वर्तमान जीवन के प्रति आध्यात्मिक असंतोष से प्रेरित होकर ही दार्शनिक प्रक्रिया प्रारंभ हुआ करती है।
दार्शनिक प्रक्रिया व्यक्तिगत स्तर पर भी हो सकती है तथा सामाजिक स्तर पर भी, या अकेले भी हो सकती है तथा सामूहिक परिस्थिति में भी हो सकती है। दार्शनिक प्रक्रिया का एक निश्चित लक्ष्य होता है और वह लक्ष्य है विश्व का सर्वांगपूर्ण चित्र प्रस्तुत करना। अंततः अगर हम निष्कर्ष को देखें तो दर्शन शास्त्र में विभिन्न दार्शनिक विधियों को अपनाकर विभिन्न दार्शनिक निष्कर्ष प्राप्त किए जाते हैं। इस प्रकार से प्राप्त निष्कर्षों में पर्याप्त भिन्नता होने पर भी इनका प्रभाव व्यक्ति, समूह तथा समाज के जीवन पर अवश्य दृष्टिगोचर होता है। इन समस्त तथ्यों को ध्यान में रखते हुए कहा जा सकता है कि दार्शनिक समस्याओं, दार्शनिक दृष्टिकोण, दार्शनिक विधियों, दार्शनिक निष्कर्षों तथा व्यक्ति एवं समाज के सामान्य जीवन पर दर्शन के पड़ने वाले प्रभाव के कारण दर्शन की प्रकृति दार्शनिक है। इस प्रकार से हमारा यह विषय यहाँ समाप्त होता है। अगले विषय में, अगले क्लास में हम एक नए विषय के साथ दोबारा हाजिर होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।